Law of torts के इस लेक्चर सीरीज में हम बात कर रहे हैं general principles of law of torts, और इस टॉपिक के अंदर हमने अपने प्रीवियस दो लेक्चर्स में प्रिंसिपल ऑफ वाइकेरियस लायबिलिटी को कंप्लीट कवर किया। हमने वाइकेरियस लायबिलिटी के कॉन्सेप्ट को डिटेल में समझा, हमने कुछ केस लॉज भी देखा। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे principle of strict liability, right. तो general principles of law of torts के तहत general principles of law of torts के तहत हमें तीन प्रिंसिपल्स पढ़ना होता है। सबसे पहला प्रिंसिपल ऑफ वाइकेरियस लायबिलिटी, और प्रिंसिपल ऑफ वाइकेरियस लायबिलिटी को समझाते समय या इसे एक्सप्लेन करते समय बेसिकली हमें तीन रिलेशनशिप को डिस्क्लोज करना होता है: master servant, employer employee, principal and agent, right. अगर आप वीडियो में नए हो और प्रिंसिपल ऑफ वाइकेरियस लायबिलिटी को अच्छे से समझना चाहते हो तो आप मेरे वीडियोस को फॉलो कर सकते हो। जो दूसरा प्रिंसिपल है अंडर law of torts वो है प्रिंसिपल ऑफ strict liability, और तीसरा प्रिंसिपल है principle of absolute liability, right. What is liability? It is basically your obligation, your duty towards anything. वो क्या है? आपका लायबिलिटी है। जैसे law of torts में जो रॉन्ग डूअर है, जो टॉर्ट फीजर है, उसकी ये लायबिलिटी थी कि वो ऐसे एक्ट्स ना करे जिसके वजह से दूसरे पर्सन के प्राइवेट लीगल राइट्स का वॉयलेशन हो। तो that person was legally bound to do those acts only which can be justified legally. लेकिन उस पर्सन के ऐसे एक्ट्स जिसके वजह से दूसरे पर्सन के प्राइवेट लीगल राइट्स का वॉयलेशन होता हो, तो उस एक्ट को हम जस्टिफाई नहीं कर सकते हैं और उस सिचुएशन में he is liable to pay compensation to those whose rights has been violated. तो ये है लायबिलिटी।
Right. तो Principle of strict liability क्या कहता है? It is that liability which is much more strict, right. तो बेसिकली strict liability में जो रॉन्ग डूअर है, जो टॉर्ट फीजर है, उसे और भी ज्यादा कॉन्शियस होना रहता है, because he is strictly liable for his acts. भले ही उस एक्ट को उसने नेग्लिजेंट के बेसिस पर किया था, उसमें उसकी लापरवाही थी, या उस एक्ट को उसने इंटेंशनली नहीं किया था, that act was not done intentionally, फिर भी उस एक्ट की वजह से किसी दूसरे पर्सन को हार्म होता है, तो वो पर्सन क्या है? स्ट्रिक्टली लाइबल है। अगर हम strict liability को इन शॉर्ट समझें तो बेसिकली strict liability क्या कहता है? एक पर्सन जिसके पोजीशन में कोई ऐसी चीज है which is dangerous thing, तो ये कोई सबस्टांस हो सकता है, या कोई एनिमल हो सकता है, या कोई गैस हो सकता है, या कोई भी चीज जो अगर इस पर्सन के एस्केप से बाहर जाता है, इस पर्सन के पोजीशन से बाहर जाता है और जिसके वजह से दूसरे पर्सन को किसी प्रकार से कोई हार्म होता है या कोई इंजरी होता है। For example, this person was having a lion और एक दिन इस पर्सन के पोजीशन से ये लायन बाहर चला जाता है और दूसरे पर्सन के ऊपर अटैक कर देता है, जिसके वजह से ये पर्सन इंजर्ड हो जाते हैं। तो यहाँ पे स्ट्रिक्टली लाइबल कौन है? वो पर्सन है जिसके पोजीशन में वो एनिमल था या कोई सबस्टांस था या कोई डेंजरस थिंग था, जिसके एस्केप के वजह से, यानी जैसे वो चीज इस पर्सन के कंट्रोल के बियॉन्ड गई, दूसरे पर्सन को किसी तरह से किसी मैनर में इंजरी हुआ, तो यहाँ पे जो लाइबिलिटी है वो इस पर्सन की है।
तो anything in your possession, it may be any substance, any dangerous thing, any gas, any animal, any chemical which can cause harm to another person or public at large, then you are strictly liable to take care of that thing. क्योंकि अगर वो चीज आपके कंट्रोल से बाहर जाती है, भले ही उसमें आपका कोई फॉल्ट नहीं था, फिर भी आप क्या हो, लाइबल हो। This is the concept of strict liability. Strict liability इस कॉन्सेप्ट को, या हम ये कह सकते हैं कि इस जनरल प्रिंसिपल को रेलैंड वर्सेस फ्लेचर के केस में इवॉल्व किया गया। Strict liability is a legal term that refers to a type of liability that does not require proof of fault. तो इसमें आपको ये प्रूफ नहीं देना होता है कि साहब इसमें मेरी कोई फॉल्ट नहीं थी, भले ही उस चीज के होने में आपका कोई फॉल्ट हो या ना हो, भले ही आपका इंटेंशन ना हो, फिर भी उसके लिए रेस्पॉन्सिबल कौन होगा, आप होगे। तो इस कॉन्सेप्ट को, इस प्रिंसिपल को रेलैंड वर्सेस फ्लेचर के केस में इवॉल्व किया गया था। क्या था रेलैंड वर्सेस फ्लेचर का केस, आइए समझते हैं। इस केस में रेलैंड वर्सेस फ्लेचर, इस केस में रेलैंड फ्लेचर ने एक रिजर्वॉयर क्रिएट किया अपने लैंड के ऊपर। Fletcher he was defendant, इसने एक रिजर्वॉयर क्रिएट किया अपने लैंड पर, constructed a reservoir by the help of independent contractor. तो फ्लेचर ने इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर के हेल्प से एक रिजर्वॉयर क्रिएट किया और इस इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर ने ये ऑब्जर्व किया कि उस लैंड के ऊपर माइन सेट्स थे, यानी दरारें थी, राइट। फिर भी इस फैक्ट को इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर ने इग्नोर कर दिया और रिजर्वॉयर क्रिएट कर दिया गया। और इस नेग्लिजेंस के वजह से ये जो रिजर्वॉयर था इसमें जो पानी कलेक्ट किया गया था it was flooded, और इस तरह से ये जो पानी है वो अंदर ही अंदर रेलैंड के माइन में घुस जाती है और इससे रेलैंड का जो माइन था it was completely destroyed. अब Ryland filed suit against Fletcher. Fletcher ने अपने डिफेंस में यह कहा कि he was not none about the fact कि उसके लैंड के नीचे माइन सेट्स हैं, या अगर वो जान भी रहा होता तो बनाया किसने है, बनाया है इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर ने, तो लाइबल कौन होगा, इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर होगा। ये डिफेंस था किसका, फ्लेचर का था। तो फ्लेचर ने कहा it is all because of fault of independent contractor and not because of my fault. जब हमने प्रिंसिपल ऑफ वाइकेरियस लायबिलिटी को समझा तो हमने ये जाना कि मास्टर एंड सर्वेंट के रिलेशनशिप में जो एक्सेप्शन होता है वो है इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर, जो किसी भी काम को इंडिपेंडेंटली करता हो, भले ही उसके ऊपर कोई मास्टर बैठा हो, लेकिन सभी एक्ट्स को वो किसी के गाइडेंस में नहीं कर रहा है। He is performing all those acts by his own, तो वो इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर है। तो मास्टर सर्वेंट रिलेशनशिप में इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर क्या है, एक एक्सेप्शन है, और वो कोई एक्ट करता है तो उसके लिए मास्टर लाइबल नहीं होगा, राइट। तो यही डिफेंस लिया गया था फ्लेचर के द्वारा कि it was all because of fault of independent contractor. Court ने कहा कि इसमें जो फ्लेचर है वो स्ट्रिक्टली लाइबल है, और कोर्ट ने basically rule of strict liability को इंपोज किया, या हम कह सकते हैं किसी केस में प्रिंसिपल ऑफ strict liability को फॉर्मुलेट किया गया।
और कोर्ट ने तीन इसेंशियल्स इवॉल्व किया इस केस में for the principle of strict liability. पहला, डेंजरस थिंग। आप अपने पोजीशन में कोई ऐसा चीज रखते हो जो कि किसी भी मैनर में डेंजरस है, जिसके नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं, जिसके वजह से दूसरे पर्सन को किसी प्रकार से लॉस हो सकता है। तो यहां पे बेसिकली ये पहला एलिमेंट है Principle of strict liability का, और दूसरा एस्केप, और तीसरा non natural use of land. तो क्योंकि ये जो रिजर्वॉयर था माइन सेट्स के वजह से इस रिजर्वॉयर में जो पानी था it goes beyond the limit of और beyond the boundaries of Fletcher's land, तो ये एस्केप हो गया। और दूसरा ये कहा गया कि जो रिजर्वॉयर का कंस्ट्रक्शन है ये नेचुरल यूज ऑफ लैंड में नहीं गिना जाता है। It is basically the special use of land, it is not ordinary use of land. हाँ, वहीं अगर आप किसी टैंक का कंस्ट्रक्शन करते हो जिसमें जो रेनफॉल है वो आके इकट्ठा होता है, तो वो एक्ट, वो एक्टिविटी, वो कंस्ट्रक्शन नेचुरल यूज माना जाएगा, ना कि वो रिजर्वॉयर, उसे हम नेचुरल यूज ऑफ लैंड मानेंगे। तो बेसिकली तो ये क्या है, ये डेंजरस ही तो है, राइट। तो ये तीन चीजें या तीन एसेंशियल्स हैं किसके, Principle of strict liability के। और इस केस में कोर्ट ने ये कहा कि इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर स्ट्रिक्टली लाइबल नहीं है and the one who is only liable is Fletcher, right. तो रेलैंड वर्सेस फ्लेचर के केस में ब्लैकबर्न वाज the जज जिन्होंने इस प्रिंसिपल को इवॉल्व किया, इस प्रिंसिपल को फॉर्मुलेट किया, और इन्होंने ये कहा कि कोई भी पर्सन जो अपने पोजीशन में कोई ऐसी चीज रखता है जो कि हजार्डस है, जो कि डेंजरस है, और वो उस चीज को अपने पर्पस के लिए रखता है, may be for business purpose, may be for profit earning, जो अगर उसके कंट्रोल से बाहर जाता है तो दूसरे पर्सन को हार्म कर सकता है। तो उसे ये ध्यान रखना होगा, he is strictly liable कि वो पूरा प्रॉपर कॉज, प्रॉपर अटेंशन रीजनेबल स्टेप्स उठाए और ये कोशिश करे कि वो चीज उसके कंट्रोल से बाहर ना जाए, उसके लिमिट से बाहर ना जाए। और अगर ऐसा होता है तो जो भी नेचुरल कॉन्सिक्वेंसेस होंगे उस एस्केप के, तो उसके लिए लाइबल वही पर्सन होगा जिसके पोजीशन में वो चीज था या जो उस चीज का ओनर था, राइट। अब देखिए, जो Principle of strict liability है, वीडियो भले ही थोड़ा लंबा हो सकता है, लेकिन अगर आप इस वीडियो को कंप्लीट देखते हो तो ये मेरी गारंटी है कि Principle of strict liability आपको कभी नहीं भूलेगा और आप इस लायक रहोगे कि अपने मन से, अपने समझ से नोट्स बना लोगे, राइट। और यही मेरी कोशिश रहती है। जब हमने general defences of law of torts को कवर किया तो हमने उसमें देखा कि there are many defences जिनका यूज करके रॉन्ग डूअर या टॉर्ट फीजर कॉम्पनसेशन देने से बच सकता है या अपने लाइबिलिटी से एस्केप अपने आप को कर सकता है, जिसमें सबसे पहला है वॉलेंटी नॉन फिट इंजूरिया, यानी to a willing person it is no wrong. दूसरा ex turpi causa non oritur actio vis major, जिसे हम एक्ट ऑफ गॉड कहते हैं, प्राइवेट डिफेंस, मिस्टेक। वीडियो के बीच में जो डिस्टर्बेंस हुआ उसके लिए सॉरी। अब देखिए यहाँ पे टंकी है और टंकी भर गया था, पानी बहने लगा, जिसकी वजह से मेरा कॉपी भीग गया, ठीक है। तो प्लीज़ आप चैनल सब्सक्राइब करिए, क्योंकि आपका एक सब्सक्रिप्शन मुझे मोटिवेट करता है कि मैं इन प्रॉब्लम्स के बावजूद आपके बीच ऐसे ही वीडियो लाता रहूँ, राइट। चलिए हम अपने डिस्कशन को कंटिन्यू करते हैं और समझते हैं। तो जैसे हमने general defences of law of torts में कई डिफेंसेस को देखा, जिसमें था volenti non fit injuria, ex turpi causa non oritur actio, vis major, act of God, private defence, mistake, necessity, statutory authority. तो Principle of strict liability में जो रॉन्ग डूअर है वो डिफेंस ले सकता है जब वो ये क्लेम कर दे या जब वो ये प्रूफ कर दे कि जो भी चीज हुआ, जो भी एक्ट हुआ, जैसे भी वो डेंजरस चीज, वो डेंजरस सबस्टांस, केमिकल उसके स्केप से बाहर गया, उसके पोजीशन से बाहर गया, उसमें उसकी कोई फॉल्ट नहीं थी और जो कुछ भी हुआ वो प्लेंटिफ के कंसेंट से हुआ। There was consent of plaintiff, यानी वॉलेंट्री नॉन फिट इंजूरिया, इसका डिफेंस ले सकता है strict liability में कौन? डिफेंडेंट। दूसरा, जो कुछ भी हुआ उसमें प्लेंटिफ का खुद का फॉल्ट था and there was no fault of him, उसका कोई फॉल्ट नहीं था। तीसरा, it was done because of act of God. चौथा, स्टैट्यूटरी अथॉरिटी। और पांचवा, एक्ट ऑफ थर्ड पार्टी। यानी ये जो जनरल डिफेंसेस हैं, ये defences principle of strict liability में एप्लीकेबल हो सकते हैं, जिसमें सबसे पहला है plaintiff's own fault, plaintiff's consent, act of God, statutory authority और क्या है, एक्ट ऑफ थर्ड पार्टी। तो रेलेंट वर्सेस फ्लेचर के केस से हम ये इन्फरेंस ड्रॉ कर सकते हैं कि इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर का जो एक्ट है वो एक्ट ऑफ थर्ड पार्टी में नहीं आता है, यानी जो डिफेंडेंट है वो ये डिफेंस नहीं ले सकता है कि it was all because of fault of that independent contractor, right. क्यों? क्योंकि इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर को थर्ड पार्टी नहीं माना गया है और इसलिए जो रॉन्ग डूअर है वो अपने फॉल्ट का जो ब्लेम है वो इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर पर नहीं डाल सकता है, राइट। अब जैसे एक्ट ऑफ गॉड का हमने एक एग्जाम्पल समझा था, जिसमें क्या था, केस था हमारे पास निकोलस वर्सेस मार्शलैंड, जिसमें एक पर्सन ने अपने प्रीमाइसेस में कोई Nicholas versus Marshland में एक पर्सन ने अपने प्रेमाइसिस में अपने लैंड पर आर्टिफिशियल लेक्स तैयार कर दिया था और उन लेक्स का प्रॉपर बाउंड्री भी किया गया था, लेकिन अचानक से इतना तेज बारिश आता है जो कि अभी तक के हिस्ट्री में सबसे हैवी रेनफॉल था, जिसकी वजह से जो लेक्स की बाउंड्रीज थी वो टूट जाती हैं और जो पानी है उन आर्टिफिशियल लेक्स का वो दूसरे पर्सन के प्रेमाइसिस में उसके सरफेस पर चला जाता है और उसे नुकसान हो जाता है। वो पर्सन क्लेम करता है, कॉम्पनसेशन सूट फाइल करता है और जो पर्सन है वो पूरी तरह से जो रॉन्ग डूअर है, जो डिफेंडेंट है, वो एक्ट ऑफ गॉड का डिफेंस लेकर के अपने आप को बचा लेता है, क्योंकि वो जो हैवी रेनफॉल था it was unforeseen, it was extraordinary, right. तो ये था एक्ट ऑफ गॉड का एक केस हमने देखा था। अब इंडिया में एक केस है हमारे पास, TC Balakrishnan Menon versus TR Subramaniam. T Balakrishnan versus TR Subramaniam. इस केस में यह कहा गया कि even there was fault of independent contractor, independent contractor का फॉल्ट था, फिर भी लाइबल कौन होगा? लाइबल वो पर्सन होगा जिसके अंडर में इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर था। जैसे इसमें क्या था कि TR Subramaniam manufactured a rocket like cracker. तो इसमें जो TR Subramaniam था इसने अपने प्रेमाइस में एक रॉकेट लाइक क्रैकर यानी पटाखे का निर्माण किया कोकोनट शेल में, अपने ही प्रेमाइसिस में, और उसकी टेस्टिंग करी। अब ये जो क्रैकर है ये आसमान में एक ऊंचाई पर जाने के बाद नीचे आ जाता है और ब्लास्ट कर जाता है, और नीचे दूसरे जगह पे पब्लिक रहती है जिसमें से एक पर्सन होते हैं TC Balakrishnan, इन्हें बुरी तरह से इंजरी हो जाता है। ये एक सूट फाइल करते हैं T.R. Subramaniam claimed it was all fault of independent contractor, but court applied the principle of strict liability and held him guilty. तो कोर्ट ने T.R. Subramaniam को गिल्टी पाया और principle of strict liability को यहाँ पर इम्पोज किया। तीन चीजें, पहला कि there was dangerous thing and it was under the premises of that wrongdoer. भले ही इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर ने उसे बनाया था, लेकिन ये चीज क्या हुई, स्केप कर गई, जिसके वजह से दूसरे पर्सन को लॉसेस हुआ, हार्म हुआ, इंजरी हुआ। और पटाखे बनाना it is not natural use of land, right. तो बेसिकली तीन चीजें हैं, तीन इसेंशियल्स हैं इस कॉन्सेप्ट के। पहला डेंजरस थिंग, दूसरा एस्केप और तीसरा non natural use of land. अगर आप उस लैंड का नेचुरल तरीके से इस्तेमाल नहीं करते हो, जैसे रेलैंड वर्सेस फ्लेचर के केस में जो रिजर्वॉयर है, जब हम उसे कंस्ट्रक्ट करते हैं तो ये स्पेशल यूज ऑफ लैंड में आता है, ना कि ऑर्डिनरी यूज ऑफ लैंड में आता है। तो ये क्या हो गया, ये नेचुरल यूज ऑफ लैंड नहीं है, बल्कि ये non natural use of land है। लेकिन अगर वहीं पे हम किसी कैनल का या किसी टैंक का निर्माण करते हैं जिसमें रेनफॉल वाटर कलेक्ट हो सकता है, तो ये क्या है, नेचुरल यूज ऑफ लैंड है, राइट। और दूसरा क्या है, escape from your position, right. अब यहाँ पे हमारे पास केस है Cowhart versus Amersham Burial Board. इसमें बेसिकली जो डिफेंडेंट है उसके प्रीमाइसिस में एक poisonous tree, there was growth of a poisonous tree in his premises, right. और जिसके लीफ जो थे, जो पत्ते थे, वो दूसरे पर्सन के छत के ऊपर आ रहे थे, उसके प्रीमाइसिस में आ रहे थे। और जो बिल्डिंग नंबर 2 में पर्सन था उसका एक कैटल था, उसने इन लीव्स को खा लिया, जिसके वजह से वो बीमार पड़ के मर गया। तो क्योंकि यहाँ पे ये जो डेंजरस ट्री था, it was going beyond the area of that person, beyond the position of that person, तो लाइबल कौन है? लाइबल ये पर्सन है, he is strictly liable.
और यही मान लो कि ये जो ट्री था वो पूरी तरह से इसके एरिया में था, इसके एरिया में फॉल नहीं कर रहा था, और इसका कैटल इसके एरिया में आ जाता है और इस ट्री के लीव्स को खा लेता है, तो यहाँ पे ये पर्सन लाइबल नहीं होगा, क्योंकि एक तो ये है कि इसके पोजीशन के बाहर इस ट्री के लीव्स नहीं लाई कर रहे थे, इसके पोजीशन में थे, इसके प्रीमाइसेस में थे, राइट। तो what are the exceptions of this principle? हमने देखा volenti non fit injuria, act of God, statutory authority, act of third person और प्लेंटिफ्स ओन फॉल्ट। ठीक है, तो this was the complete concept of principle of strict liability. मैं पूरे विश्वास के साथ कह सकता हूं कि इतना एफर्ट करके आपको कोई नहीं समझाएगा, तो प्लीज इस एफर्ट को देखते हुए आप हमें सपोर्ट करें, हमारे चैनल को, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करिए और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, क्योंकि आपका एक सब्सक्रिप्शन मुझे मोटिवेट करता है कि मैं इन प्रॉब्लम्स के बावजूद आपके बीच वीडियो लाता रहूँ। तो अब हम अपने नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे Principle of strict liability, ये तो हो गया। अब हम बात करेंगे प्रिंसिपल ऑफ absolute liability. तो जब कभी भी आप प्रिंसिपल ऑफ strict liability को एक्सप्लेन करोगे, वहां आपको हर हाल में रेलेंड वर्सेस फ्लेचर केस को रेफर करना है, ठीक है। It is the leading case. अगर आपको कोई डाउट है या आप मुझसे कनेक्ट होना चाहते हो, कोई क्वेश्चन है, तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो या आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हो। आईडी है ra.jan9827। Thank you, have a nice day.